क्या आप भारत का प्रसित खाना जानते हैं? भूख से ज़्यादा कसमे भारत में खिलाई जाती हैं, ये भारत का सबसे ज़्यादा खाया और खिलाया जाने वाला अन है जिसके उपर किसी तरह का कोई पैसा नहीं लगता विश्वास करने में किसी व्यक्ति के उपर सालों साल लग जाते हैं या किसी पे हमने अपना विश्वास समाना हो तो सालों साल लग जाते हैं पर विश्वास तूटने में एक मिनट से भी ज्यादा का समय नहीं लगता अन का नुकसान ना करें जीवित रहने के लिए खाना खाना चाहिए पर हम में से कितने अनेको ऐसे लोग हैं जो खाना खाने के लिए जिन्दा रहे रहे हैं जिन्दगी में हम सब कुछ बड़े आराम से कर सकते हैं पर विश्वास करना या भरोसा करना ये सीखना सबसे मुश्किल काम है जिन्दगी का सक्चा धन सिर्फ और सिर्फ अन हो सकता है क्योंकि जिस समय हमें भूख लगी हो उस समय एक तरफ हमारे पास थाली में भोजन हो और एक तरफ पैसा हो तो हम सिर्फ अन की तरफ ध्यान देंगे पैसे की तरफ नहीं देंगे भरोसा एक छोटा सा शब्द है जिसे पढ़ते हैं तो एक पल लगता है सोचें तो कुछ पल लगते हैं समझें तो दिन लगते हैं और साबित करना चाहें तो जिन्दगी निकल जाती है जिन्दगी में अगर कुछ नया करना चाहते हो आगे बढ़ना चाहते हो तो ये विश्वास रखकर आगे बढ़ना कि जो होगा वो हमारे अच्छे के लिए होगा डर को फिर कहीं स्थान मत देना कीमत हमेशा प्यास की होती है कभी पानी की नहीं होती कीमत हमेशा सांसों की होती है कभी मृत्यूं की नहीं होती है कीमत हमेशा विश्वास की होती है प्यार की है भे डर के बिलकुल उलट है जब हम डरते हैं तो इसका मतलब हमने जिन्दगी के उपर से विश्वास हो दिया, भरोसा हो दिया, अपनी हिम्मत तोड़ी विश्वास दुनिया की वो असीन ताकत है जिससे उजड़ी हुई दुनिया को फिर से बसाया जा सकता है किसी व्यक्ती को खुश करना चाहते हो तो उसे उसकी पसंद के हिसाब से भोजन कराईए क्योंकि दिन तक पहुँचने का रास्ता सिरफ पेट के माध्यम से चाहता है आप वक्य ही अनडाम करना चाहते हैं तो एक बार किसी भूखे व्यक्ती को पेट भर खाना खिलाएं पर उससे ज्यादा जरूरी उसे जिन्दगी भर का काम दिलाएं वो जिन्दगी भर आपको दुआएं देगा